What is GRN? GRN stands for goods receipt note. ये एक बहुत कॉमन टर्मिनोलॉजी है, ये एक कॉमन शब्द है जो कि इंडस्ट्री में यूज किया जाता है, अकाउंटिंग फील्ड में यूज किया जाता है। लोग बोलते हैं इसका GRN बना के नहीं देख रहे, इसका GRN क्या है देख। तो GRN ये शब्द जो है ये बार-बार यूज किया जाता है, प्रयोग किया जाता है, तो इसका मतलब होता है goods receipt note. अब goods receipt note का अर्थ क्या है? जब भी हमारे प्रीमाइसेस में, हमारी फैक्ट्री में, हमारे गोडाउन में बाहर से कोई माल, फिजिकली माल हमारे पास आता है तो उसके लिए एक डॉक्यूमेंट होता है और वो डॉक्यूमेंट का नाम है goods receipt note. ये डॉक्यूमेंट जो है ये हम बनाएंगे और हम बना के साइन करके दूसरे को देंगे, जिसने हमें माल दिया है उसे हम साइन करके देंगे और ये प्रूफ रहेगा कि इतना मटेरियल इतनी क्वांटिटी का हमारे पास आ चुका है। ये पर्टिकुलर्स ऑफ मटेरियल है, ये सामान के डिटेल्स है और ये मटेरियल, ये गुड्स हमारे पास आ चुके हैं इतनी क्वांटिटी में। हमारा आदमी, मतलब हम रिसीव करने वाले लोग हैं, तो हमारा आदमी, हमारा गोडाउन कीपर, हमारा स्टोर्स इंचार्ज जो भी है वो व्यक्ति इसे साइन करके दूसरे पर्सन को देगा जिसने ये माल हमें दिया है। तो goods receipt note is a proof for receipt of goods only. Receipt of goods का प्रूफ हमारे पास होना चाहिए, क्यों? क्योंकि इसके बाद ही इसका परचेज बिल हमें आएगा और परचेज बिल के साथ हम चेक करेंगे। मतलब जितने रुपए का माल हमारे पास आया है उतने ही रुपए का परचेज बिल हमारे पास आना चाहिए। जितनी क्वांटिटी का माल हमारे पास आया है, गुड्स हमारे पास आया है, उतना ही परचेज बिल हमें आना चाहिए। सो कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि आपको 100 क्वांटिटी डिलीवर हो गई है लेकिन 120 का बिल आया है। अगर ऐसा है तो वहां पे आपको ये ध्यान में रखना पड़ेगा, ये कंट्रोल पॉइंट है आपके लिए कि आपका से आपका परचेज बिल जो है वो करेक्ट है कि नहीं। जो परचेज बिल आपको दूसरे से मिल रहा है वो करेक्ट है कि नहीं, वो देखने के लिए आप receipt note से उसे कंपेयर कर सकते हैं। कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है कि चार रिसिप्ट नोट है, चार receipt note है, चार बार माल आया है और उसका एक ही बिल आपको मिल रहा है, ऐसा भी हो सकता है। तो आपको चार receipt note को चेक करना पड़ेगा, उसकी टोटल करके परचेज बिल के साथ मैच करनी पड़ेगी। So goods receipt note is a proof, it is a documentary proof of receipt of goods only.